बिना गैस जलाए आज हम बनाएँगे दो मिनट में आम का इतना टेस्टी Dessert जिसे खाने के बाद आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। तो इस रेसिपी को बिल्कुल भी मिस ना करें, ज़रूर ट्राई करें। इसे बनाने के लिए हमें यहाँ पे मीठे आम चाहिए होंगे। मैंने यहाँ पे तीन मीठे आम लिए हैं, जिनका पल्प निकाल लिया है। और ज़्यादा आपको चॉपिंग नहीं करनी है, सिर्फ आप पल्प निकाल लें इसका। इसका हमें प्योरी तैयार करनी है। तो ये जितने भी आम है आपको सीधा डाल देना है ग्राइंडिंग जार में और इसमें आपको चीनी भी डाल देनी है ताकि चीनी भी इसमें पिस जाए। अब हमने मीठे आम लिए हैं तो आप चीनी भी उस हिसाब से डालें, ज़्यादा चीनी आपको नहीं लेनी है। यहाँ पे मैंने चार बड़े चम्मच चीनी डाली है, वन फोर्थ कप चीनी है। इसके बाद आपको इसको पीस लेना है, कोई दूध वगैरह या पानी वगैरह कुछ नहीं डालना है, सिर्फ प्योरी तैयार करनी है। आम की प्योरी हमारी तैयार हो चुकी है, इसे हम साइड में रखते हैं और ये बिल्कुल थिक बनी है। आम की गुठली आपको निकाल देनी है, उसके बाद ही आम को पीसना है। आम की जो प्योरी है रेडी हो चुकी है। अब हम एक बोल में क्या करते हैं, fresh cream डाल देते हैं। हमें यहाँ पे अमूल की fresh cream लेनी है और fresh cream आप फ्रिज से पहले ही निकाल लें, एक दो घंटा पहले, ताकि वो ऐसे रूम टेम्परेचर पे आगे स्मूथ हो जाए। इससे क्या होगा, इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं पड़ेंगे और ये बहुत ही ईजिली स्मूथ हो जाएगी और जैसे हम चाहते हैं fresh cream वैसा ही काम करेगी। तो इसे आपको पहले मिक्स कर लेना है अच्छे से। मिक्स करने के बाद जो प्योरी हमने रेडी की है वो आपको इसमें ऐड कर देनी है। तो सारी ये जो प्योरी है आपको डाल देनी है। प्योरी डालने के बाद इन दोनों को अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है। जब तक क्रीम अच्छे से मिक्स नहीं हो जाए प्योरे में, मिलाते रहें। आपको इसमें अलग से कोई और लिक्विड नहीं डालना है क्योंकि जो इसकी कंसिस्टेंसी होती है वो हमें थिक ही चाहिए होगी इस Dessert के लिए। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कितनी थिक है। तो एकदम बढ़िया सा हमारा यहाँ पे ये तैयार हो चुका है Dessert. आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन इसे और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए मैं यहाँ पे fruits का यूज़ कर रही हूँ। जैसे कि हम Banana ले लेंगे, Banana बहुत अच्छा लगता है साथ में। इसी के साथ इसमें Grapes ले लेते हैं, जो फ्रूट आपको पसंद है आप डाल सकते हैं। साथ ही में इसमें हम डाल देते हैं अनार। अनार का भी स्वाद बहुत अच्छा आता है। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से भी रख सकते हैं। अगर आपको फल ज़्यादा डालने हैं तो आप बहुत ज़्यादा ज़्यादा करके भी डाल सकते हैं, कम डालने हैं तो कम कम डाल सकते हैं। फिर मैंने यहाँ पे सेब डाल दिया और थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल देते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे काजू लिया है, आप किशमिश भी ले सकते हैं और साथ ही में पिस्ता डाल देते हैं कटा हुआ। काजू और पिस्ता का तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इन सारी चीज़ों को आप मिक्स कर लें। वैसे तो आप इसमें अपने पसंद के fruits भी डाल सकते हैं, अगर आपको स्ट्रॉबेरी डालनी है तो वो भी डाली जा सकती है, लेकिन इसमें Banana, Apple, इन सब का बहुत अच्छा फ्लेवर टेस्ट आता है। अब ये जो हमारी प्योरी है तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी। अच्छा, बहुत से लोगों को आइसक्रीम खाने में प्रॉब्लम होती है तो ये उनके लिए बेस्ट है क्योंकि आपको आइसक्रीम भी नहीं खानी होगी, लेकिन जब आप इसे खाएंगे तो आपको ऐसा ही फील होगा कि आप आइसक्रीम ही खा रहे हैं। इसके बाद इसे हम गार्निश कर देते हैं और मैंने पहले इसे ठंडा कर लिया था, तैयार करने के बाद उसके बाद सर्व करें। गार्निशिंग के लिए आप ऊपर से थोड़े mango और ये जो हमने जितने भी फ्रूट डाले हैं थोड़े से सजा सकते हैं, जैसे अनार, Apple, फिर यहाँ पे मैंने काजू और पिस्ता भी डाल दिया है।
आप इस Dessert को अपने हिसाब से खा सकते हैं। आप चाहें तो इसे ठंडा करके खाएं या फिर आप इसे नॉर्मल टेम्परेचर पे भी खाएंगे तो भी अच्छा लगेगा। आपको आज की रेसिपी कैसी लगी ज़रूर मुझे बताएं कमेंट में। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।